बारिश के सीजन को आने में अभी डेढ़ से दो महीने का समय बचा है। अभी मार्च के महीने की शुरुआत हुई है और 15 जून के आसपास तक मानसून भारत के अधिकतर राज्यों में दस्तक देगा। इन बचे हुए डेढ़ से दो महीनों में हम उन फसलों की नर्सरी तैयार कर लेते हैं जिनकी बुआई हम जुलाई के महीने में करेंगे। इससे हम अन्य किसान भाइयों से डेढ़ से दो महीने आगे रहेंगे और हम बारिश के सीजन में बोई जाने वाली फसलों का काफी अच्छा मंडी थोक भाव लेंगे। अब मई और जून के महीने में हम किन फसलों की नर्सरी तैयार कर सकते हैं, तो देखिए मई और जून के महीने में हम छह फसलों की नर्सरी तैयार कर सकते हैं। ये फसलें कौन सी है, इन फसलों के लिए कौन से बीज का चुनाव करें, जानेंगे इस वीडियो में आगे। यह वीडियो Shaktivardhak hybrid seeds private limited की ओर से स्पॉन्सर्ड वीडियो है। मई व जून के महीने में हम कुल मिलाकर छह फसलों की नर्सरी तैयार कर सकते हैं। मई और जून के महीने में जो हमारी पहली फसल है वह है फूल गोभी। देखिए आप फूल गोभी की नर्सरी मई और जून के महीने में तैयार कर सकते हैं। अगर आप फूल गोभी की नर्सरी तैयार करने का सबसे उपयुक्त समय मुझसे पूछे तो वह है 15 जून के बाद। तो आप 15 जून के बाद फूल गोभी की नर्सरी लगा सकते हैं बारिश के सीजन के लिए। बारिश के सीजन में हमें फूल गोभी का सबसे अच्छा मंडी थोक भाव देखने को मिलता है। यही कारण है कि हम पिछले कई सालों से बारिश के सीजन में फूल गोभी की खेती करते आए। अब हम बारिश के सीजन में लगाई जाने वाली फूल गोभी की वेराइटी सेमिनस गिरिजा तो नहीं ले सकते, हमें वही वेराइटी लेना होगी जो बारिश के सीजन के लिए ही बनाई गई है। जैसे सिजेंटा कंपनी की सी एफ ए पंद्रह बाईस, आप इस वेराइटी के बीज का चुनाव कर सकते हैं बारिश के सीजन के लिए। अब बारिश के सीजन में फूल गोभी के जो पौधे की ग्रोथ वह हमें कम देखने को मिलती है, इसलिए आप फूल गोभी की नर्सरी तैयार होने के बाद जो कि 25 से 30 दिन में ट्रांसप्लांटिंग के लिए तैयार हो जाएगी, तब आप फूल गोभी के पौधों का ट्रांसप्लांट एक बाय एक फीट की दूरी पर करें, यानी कि लाइन से लाइन के बीच की दूरी एक फीट और पौधे से पौधे के बीच की दूरी भी आप एक ही फीट लें। देखिए आप फूल गोभी की नर्सरी हमारी क्यारी विधि से भी लगा सकते हैं और आप कोकोपीट पे प्रो ट्रे के माध्यम से भी लगा सकते हैं। किस तरह से लगाना है यह हम जानेंगे बाकी की फसलें जानने के बाद में। तो मई और जून के महीने में जिस दूसरी फसल की हम नर्सरी तैयार कर सकते हैं वह है पत्ता गोभी। देखिए, आप पत्ता गोभी की नर्सरी भी फूल गोभी की तरह ही 15 जून के बाद में तैयार कर सकते हैं। और पत्ता गोभी के लिए आप नामधारी एन एस फोर्टी थ्री के बीजों का चुनाव कर सकते हैं। अब पत्ता गोभी की नर्सरी भी 25 से 30 दिन में ट्रांसप्लांटिंग के लिए तैयार हो जाएगी। और जब आप खेत में ट्रांसप्लांटिंग करें तब पत्ता गोभी के दो पौधों के बीच की दूरी 10 इंच रखें और लाइन से लाइन के बीच की दूरी भी आप 10 इंच ही रख सकते हैं। फूल गोभी की तरह ही बारिश के सीजन में लगाई जाने वाली पत्ता गोभी का भी हमें काफी अच्छा मंडी थोक भाव देखने को मिलता है। वहीं और जून के महीने में लगाई जाने वाली नर्सरी हमारी तीसरी फसल पर आने से पहले जिन भी किसान भाइयों ने अभी तक भी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वे सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक करें। हम इस वीडियो के ऊपर 800 लाइक का टारगेट लेकर चलते हैं, तो फटाफट से लाइक करके टारगेट को कंप्लीट करें। तीसरी फसल है टमाटर। आप जून के महीने में टमाटर की नर्सरी लगा सकते हैं कोकोपीट में प्रोट्रे के माध्यम से, ताकि टमाटर की नर्सरी को हम अत्यधिक गर्मी से बचाने के लिए इसे हम एक स्थान से उठाकर दूसरे स्थान पर रख सकते। साथ ही साथ हम हमारी टमाटर की जो नर्सरी रहेगी उसे ग्रीन नेट की सहायता से भी ढक सकते, ताकि सूर्य का प्रकाश सीधा ही हमारे टमाटर के पौधे पर ना पड़े। अब टमाटर की नर्सरी कोकोपीट में और प्रोट्रे के माध्यम से लगाते तो 25 दिन में ट्रांसप्लांटिंग के लिए तैयार हो जाएगी। आप टमाटर के पौधों का ट्रांसप्लांट बेड बनाकर करें, एक बेड की दूसरे बेड से बीच की दूरी 4 फीट रखें। अगर आपके पास में ड्रिप की सुविधा उपलब्ध है तो आप 25 माइक्रोन के मल्चिंग पेपर का प्रयोग करें और एक पौधे से दूसरे पौधे के बीच की दूरी आप 1.5 फीट रख सकते हैं। तो इस तरह से आप टमाटर के पौधों का ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। बात आती है टमाटर के लिए बीज चुनाव, तो आप बारिश के सीजन में टमाटर के लिए सेमिनस कंपनी की अभिलाष वैरायटी का चुनाव कर सकते हैं या फिर सीजन तक साहो 3251 के बीज का चुनाव भी कर सकते हैं। मई और जून के महीने में हम जिस चौथी फसल की नर्सरी तैयार कर सकते हैं वह है मिर्च। टमाटर की तरह ही आप mirch ki nursery भी कोकोपीट में प्रोट्रे के माध्यम से तैयार कर सकते हैं। मई और जून इन दोनों ही महीनों में आप mirch ki nursery लगा सकते हैं। बारिश के सीजन में लगाई जाने वाली मिर्च की फसल के लिए आप वीएनआर की उन्नति वैरायटी का चुनाव कर सकते हैं या फिर अदवंत गोल्डन सीड्स की ए के फोर्टी सेवन वेराइटी का चुनाव कर सकते हैं। मिर्च के पौधों का ट्रांसप्लांट किस तरह से करें वह देखते हैं।
मिर्च के
एक बेड से दूसरे बेड के बीच की दूरी आप तीन फीट रखें और एक पौधे से दूसरे पौधे के बीच की दूरी एक से डेढ़ फीट रख सकते हैं। आप मल्चिंग पेपर का उपयोग अवश्य करें मिर्च की खेती में। आप 25 माइक्रोन के मल्चिंग पेपर का उपयोग कर सकते हैं। मिर्च और टमाटर की नर्सरी मैंने जैसा कि बताया है कि हमें कोकोपीट में प्रो ट्रे के माध्यम से तैयार करना है, तो किस तरह से करना है वह देखते हैं। उसके बाद में हम बाकी की बची दो फसलों के बारे में जानेंगे। सबसे पहले आप कोकोपीट को पानी से भरे टब में डुबा दें और फिर कुछ घंटे तक इसे ऐसा ही छोड़ दें। फिर आप कोकोपीट में से एक्स्ट्रा पानी हटाकर इसे सुखा लें। अब आप पाँच केजी कोकोपीट में से एक किलो वर्मी कंपोस्ट मिलाएं, एक किलो पेरालाइट मिलाएं और इन्हें कुछ इस तरह से अच्छी तरह से आपस में मिला दें ताकि प्रो ट्रे में डालने के लिए हमारा मिश्रण तैयार हो जाए। अब आप इस मिश्रण को प्रो ट्रे में कुछ इस तरह से भर दें। फिर आधा इंच से भी कम होल करके इन होल के बीच में आप मिर्च व टमाटर के बीज डाल सकते हैं। उसके बाद में आप ऊपर से कोकोपीट का एक मिश्रण डाल दें, जैसा कि आप वीडियो में देख ही सकते हैं। मई और जून के महीने में जिस पांचवी फसल की हम नर्सरी तैयार कर सकते हैं वह है प्याज। खरीफ के सीजन में बोई जाने वाली प्याज की नर्सरी आप जून के महीने में लगा सकते हैं। प्याज की नर्सरी को तैयार होने में 40 से 45 दिन का समय लगता है, यानी कि अगर आप जून के पहले सप्ताह में प्याज की नर्सरी लगाते हैं तो आप 15 जुलाई के आसपास तक प्याज के पौधों का ट्रांसप्लांट खेत में कर सकते हैं। इस समय भारत के अधिकतर राज्यों में मानसून दस्तक दे देता है और हमारी पहली बारिश भी हो जाती है, तो आप पहली बारिश के बाद में अपने खेतों में प्याज के पौधों का ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। आप बारिश के सीजन में प्याज के लिए नासिक एन फिफ्टी थ्री के बीज का चुनाव कर सकते हैं। प्याज की नर्सरी आप क्यारियों के माध्यम से ही लगाएं। हमारी मई और जून के महीने में लगाई जाने वाली छठी फसल है बैंगन। देखिए, baigan ki nursery आप मई और जून इन दोनों ही महीनों में लगा सकते हैं। baigan ki nursery को तैयार होने में 40 से 45 दिन तक का समय लगता है। बैंगन के लिए आप अपने ही एरिया की किसी भी उन्नत किस्म का चुनाव कर सकते हैं। baigan ki nursery भी आप क्यारियों के माध्यम से ही लगाएं। किस तरह से लगाना है क्यारियों के माध्यम से वह देखते हैं। आप सबसे पहले अपने खेत में क्यारियों का निर्माण कर लें। क्यारियों की लंबाई 10 फीट व चौड़ाई 5 फीट रखें। ध्यान रखें कि हमें क्यारियां एकदम समतल बनाना है। अब हम इन क्यारियों में गोबर की खाद का छिड़काव करेंगे और छिड़काव करने के बाद में हम इन्हें मिट्टी में कुछ इस तरह से मिला देंगे। अब आप फूल गोभी, पत्ता गोभी, प्याज, बैंगन के बीजों का छिड़काव कर सकते हैं। आप बीजों का छिड़काव हमारी जो छिड़कन विधि है उसी की सहायता से करें।
बीज बुआई के बाद में आप कुछ इस तरह से इन बीजों के ऊपर मिट्टी चढ़ा दें। ध्यान रहे कि हमें मिट्टी की एक हल्की सी परत चढ़ाना है। अगर आप इन बीजों को ज़्यादा गहराई में बोते हैं तो आपके बीजों का जमाव अच्छी तरह से नहीं होगा। बाद में आप सिंचाई करें। तो आप क्यारियों के माध्यम से फूल गोभी, पत्ता गोभी, प्याज और हमारी बैंगन, इन चार फसलों की नर्सरी लगाएंगे और कोकोपीट में प्रो ट्रे के माध्यम से आप टमाटर और mirch ki nursery लगाएंगे। हमें बारिश के सीजन में ज़्यादातर फसलों का भाव ज़्यादा ही देखने को मिलता है, इसलिए अगर आप मई और जून के महीनों में इन फसलों की नर्सरी लगाते हैं तो आपको बारिश के सीजन में इन फसलों का काफ़ी अच्छा मंडी थोक भाव देखने को मिलेगा। शक्तिवर्धक हाइब्रिड सीड प्राइवेट लिमिटेड के प्रोडक्ट के बारे में और अधिक जानकारी के नीचे दिए गए नंबर पर जाकर फोन करें। साथ ही साथ आप इनकी वेबसाइट भी विजिट कर सकते हैं। मैं इनकी वेबसाइट की लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँ। और इस वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद किसान भाइयों। जय जवान जय किसान।